Good morning students, आज हम लोग revision करेंगे big and small object का, ठीक है, यहाँ क्या लिखा है, tick the bigger object, इसका मतलब है, हम लोगों को tick करना है, big का मतलब होता है बड़ा, यानि हम लोगों को tick करना है बड़े object पे, यह क्या किस चीज का picture बनाया है, देखे तो, यह ball का picture बना है, हम लोगों को बड़े वाल यह ball को tick करना है, तो इसमें से बड़ा वाला ball कौन सा है, यह है, तो हम लोग इस box में ऐसे tick करेंगे, okay, take the smaller object, किस चीज का picture है, tree का picture है, अब इसमें smaller tree कौन सा है, smaller का मतलब होता है, छोटा, bigger का मतलब होता है, बड़ा, smaller का मतलब होता है, यह वाला picture, smaller है, तो हम लोगों को क एसे tick करना है, एसे tick करना है, ठीक है, tick the bigger object, यہ किस चीज का picture है, kite का picture है, कहाँ उठता है, आकाश में उठता है, तो इसमें हम लोगों को big पे tick करना है, तो यह वाला object हमारा big है, तो यहाँ big पे tick करेंगे, यह हमारा रिविजन क्लास था बेक एन स्मॉल का कॉंसेप्ट इससे पहले भी क्लास में हो चुका है आप लोगों को यह वर्क कॉपी में करना है नेक्स्ट क्लास में किसी और चीज़ का रिविजन होगा तब तक के लिए बच्चो बाई